google photo app में lock kaise lagaen। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको batane wala hu, अगर आप google photo app के अंदर lock लगाना चाहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा google photo app open हो चुका है, लेकिन दोस्तों मैं चाहता हूँ इसमें lock लगाना। हम कैसे लगा सकते हैं और कहाँ से लगा सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखें। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। google photo app के अंदर जो है password या फिर lock लगाना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप कैसे लगा सकते हैं। इसको लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो काम करना है ना, इसके लिए अपने फ़ोन के सेटिंग को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाता है। एंड इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको थोड़ा सा नीचे आना है, ठीक है। इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करें एंड नीचे आप जैसे ही आ जाते हैं तो यहाँ पे एक ऐप्स वाला बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे में ऐप lock का ऑप्शन मिलेगा, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो सेटिंग है आपको यहाँ पे अगर ना मिले तो आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे सर्च कर सकते हैं ऐप lock इस तरीके से, ठीक है। ऐप lock आप जैसे ही सर्च करते हैं अपने सेटिंग के अंदर तो आपके सामने जो है ऐप lock का सेटिंग यहाँ पर देखने को मिल जाता है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हमने सर्च किया है, थोड़ा देर ये लोडिंग लेगा और ऐप lock का सेटिंग आ गया। आपको इस ऐप lock के सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाता है। एंड इसके बाद यहाँ पे नीचे में टर्न ऑन का जो बटन दिख रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो है एक lock डालना है, ठीक है। जो भी lock आप लगाना चाहते हैं अपने यहाँ पर फोटो ऐप में, उसे यहाँ पर एंटर कर दीजिए, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर lock डाल देते हैं। एंड फिर से आपको सेम यहाँ पर lock आपको डालना है इस तरीके से। एंड जो, जो आपने अभी इससे पहले डाला था वही डालना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपको नोट नाउ का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको नीचे में नोट नाउ का बटन दिखेगा, आपको इस नोट नाउ के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है यहाँ पर काफ़ी सारा ग्रीन टिक दिख रहा होगा, तो आपको इस तरीके से अनटिक कर देना है क्लिक करके, ठीक है। अनटिक करने के बाद यूज़ ऐप lock के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपसे फिंगरप्रिंट पूछा जाएगा। अगर आप लगाना चाहते हैं तो जो भी फिंगर आपने टच कर रहे हैं वो फिंगर यहाँ पे आपको टच कर देना है। फिंगर के पास जो भी आपने स्क्रीन lock लगाया हुआ है ना, उस फिंगर से आपको इसे टच कर देना है। एंड इसके बाद आपका फिंगरप्रिंट भी लग गया, ताकि आपका password ना खुले तो आप फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल करके आप उसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है फ़ोटो। फ़ोटो सर्च करेंगे तो फ़ोटो ऐप आ जाएगा, google photo. आपको इसको इस तरीके से इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करते ही आपका काम हो गया। आप जैसे ही आप अपने google photo को इस तरीके से ओपन करते हैं तो आपसे password पूछा जाएगा। आप चाहे तो फिंगरप्रिंट से भी खोल सकते हैं या फिर आप password डालकर भी इसे ओपन कर सकते हैं। एंड इस प्रकार से दोस्तों आप भी यहाँ पर google photo में password लगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।